दोस्तों, नमकीन या सेब की सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी होती है और ये घरों में अधिकतर तब बनाई जाती है जब घर में सब्ज़ी ना हो या सब्ज़ी खरीद के लाने वाला कोई ना हो या अचानक से मेहमान आ जाए। और ये सब्ज़ी आप झटपट से घर में रखी हुई नमकीन से बना सकते हैं, बिल्कुल ढाबा स्टाइल में। तो चलिए मैं लेकर आई हूँ आपके लिए नमकीन सेब की सब्ज़ी। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Seema da swad में। आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरी नई वीडियो पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए। तो सबसे पहले मैंने एक कढ़ाई ली है, उसे गैस पे चढ़ा दिया है। अब इसमें मैं डाल रही हूँ सरसों का Oil, आप कोई भी Oil ले सकते हैं। तो ये चार चम्मच Oil है, इसमें से भी मैंने थोड़ा सा बचा लिया है। हम कम Oil में ही ये सब्जी बनाएंगे जो बहुत ही स्वादिष्ट बनने वाली है। अब हमने लिया है ये खड़ा गरम मसाला, जिसमें एक तेज़पत्ता, कुछ काली मिर्च, दो से तीन लौंग और दो इलायची और साथ में दो पीस दालचीनी के हैं। तो इनको हम कढ़ाई में डाल देते हैं और चटकने देते हैं, थोड़ा स्पैचुला से चला देंगे। अब मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच ही लेंगे हम सौंफ। तो सौंफ डाल दी हमने और थोड़ी सी हम लेंगे हींग, इससे बहुत अच्छी खुशबू आएगी सब्जी में। तो इनको हम तड़कने देते हैं। तो ये मसाला तड़क चुका है। ये हमने दो मीडियम आकार की प्याज ली है, इनको मैंने छोटा-छोटा काट लिया है और इनको डाल के थोड़ा सौटे कर लेना है। गैस का फ्लेम आपको मीडियम रखना है और इसे कुछ सेकंड आपको चला लेना है। इसे चलाने के बाद अब इसमें डाल रहे हैं हम Ginger Garlic पेस्ट। तो ये मार्केट वाला है, आप चाहो तो घर पे बना सकते हैं। तो ये मैंने एक चम्मच लिया है, तो ये मैंने डाल दिया है और इसको भी थोड़ा चला लेंगे। और इस तरह इसे चलाने के बाद अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच बेसन। ये बेसन जो हमने लिया है ये कच्चा बेसन है, भुना हुआ नहीं है। इसी में ये भुन जाएगा, आपको चलाना है बस। आपको 20 से 25 सेकंड इसे चलाना है और बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा इतने से बेसन से। अब इसे चलाते हुए 20 से 25 सेकंड हो चुके हैं। तो अब इसमें हम डालेंगे कटी हुई हरी मिर्च। तो ये मैंने दो हरी मिर्च ली है, बहुत छोटी थी, तो इनको भी हम चला लेते हैं। इसे चलाने के बाद अब डालेंगे हम दो मीडियम आकार के कटे हुए टमाटर। आप चाहें तो इसकी प्यूरी बना सकते हैं, लेकिन कटे हुए टमाटर बहुत ही जल्दी गल जाते हैं थोड़ा सा नमक डालने के बाद। तो इसे भी थोड़ा चला लेते हैं, फिर इसमें नमक डालेंगे, नमक से एकदम गल जाएंगे। तो अब हम डाल रहे हैं इसमें नमक स्वाद अनुसार।
तो नमक डालने के बाद इसे चलाएंगे और ये एकदम से पानी छोड़ेंगे और गल जाएंगे। तो जब भी आपको टमाटर को गलाना है तो नमक डाल दीजिए, टमाटर जल्दी गल जाएंगे। तो अब मैं ऐड कर रही हूँ मसाले। तो ये मैंने लिया है हल्दी पाउडर आधा चम्मच, आधा चम्मच धनिया पाउडर और ये लिए मैंने लाल मिर्ची पाउडर। ये कश्मीरी लाल मिर्ची है इसलिए मैंने ज़्यादा डाली है। अगर आपको तीखी डालनी है तो कम डालें, इससे कलर अच्छा आता है, इसलिए मैंने कश्मीरी लाल मिर्ची डाली है। तो इनको डाल के मैं इस मसाले को अच्छे से भून लेती हूँ जिससे Oil रिलीज हो। तो इसे इसी तरह मीडियम फ्लेम पे आपको चलाते रहना है। 20 से 25 सेकंड में ये अच्छे से भुन जाए। देखो Oil इसका रिलीज हो रहा है। तो अब मैं डाल रही हूँ दो चम्मच मलाई। ये घर की मलाई है तो आप घर की फ्रेश मलाई डालें। तो मलाई डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर देना है। पूरी मलाई इसमें मिक्स हो जाएगी। ये जो आपको रेसे दिख रहे हैं मलाई के, बिल्कुल भी दिखाई नहीं देंगे। बस आपको इसी तरह 10 से 15 सेकंड चला लेना है। और देखिए मलाई एकदम से मिक्स हो चुकी है, Oil रिलीज हो रहा है मसाले से। तो इसे थोड़ा चलाने के बाद देखिए कितना बढ़िया कलर आया है, एकदम बढ़िया खुशबू बहुत अच्छी आ रही है क्योंकि खड़ा गरम मसाला डाला है। और ये डाल रही हूँ मैं कसूरी मेथी जो कि ऑप्शनल है, और ऊपर से डाल दिया है कटा हुआ हरा धनिया। तो इसको भी मिक्स करना है और थोड़ा और चला लेना है जिससे ये मसाला और अच्छे से भुन जाए, अपनी खुशबू छोड़े, Oil सेपरेट हो। तो इसी तरह थोड़ा आपको चला लेना है। और ये मैंने चला लिया है। अब मैं डाल रही हूँ दो छोटी चम्मच दही। तो दही मैंने डाल दिया है, तो इसको भी चला लेते हैं जैसे ये भी अच्छे से भुन जाए, मिक्स हो जाए। तो इसको भी 10 से 15 सेकंड हम चला लेंगे। इसके बाद भी Oil रिलीज हो जाएगा। देखिए ये Oil नीचे छोड़ रहा है कढ़ाई में। 10 से 15 सेकंड हमने चला लिया है। तो अब हम डालेंगे एक कप पानी। तो ये मैंने एक कप पानी लिया है, डाल दिया है। एक कप पानी डालने के बाद आपको मसाला गाढ़ा लगे तो आप थोड़ा पानी और डाल सकते हैं। मुझे ये पानी सफिशिएंट लग रहा है। तो इसे चलाने के बाद अब मैं इसे ढककर पकाऊंगी जिससे ये पानी भी अच्छे से पक जाए, कच्चा ना रहे। तो तीन से चार मिनट के लिए मैंने इसे ढक दिया है। तो हमने गैस पे दो चम्मच Oil डाल के कढ़ाई रख दिया है। इसमें हमने डाला है एक प्याज जो बड़े बड़े पीसेस में मैंने काट लिया है, छोटा प्याज, और ये दो से तीन हरी मिर्ची लंबाई में काट लिए, और ये टमाटर भी लंबाई में मैंने चार पीस लिए हैं। इनको इस Oil में अच्छे से सौटे कर लेंगे।
दो मिनट में ये सौटे अच्छे से हो चुका है, मतलब हमें हल्का ही पकाना है, इनको हम निकाल लेते हैं। और इधर जो सब्ज़ी हमारी रखी हुई थी दो से तीन मिनट हो चुके हैं, तो ढक्कन उठा के ये जो हमने सौटे किए हैं टमाटर प्याज मिर्ची, ये इसमें डाल देते हैं। सब्जी की खुशबू तो आप नहीं सूंघ सकते, लेकिन आप देखकर ये ज़रूर बता सकते हैं कि कितना बढ़िया मसाला ये पका है। Oil पूरी तरह सेपरेट हो चुका है। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ आधा नींबू, जो कि मैं पूरा नहीं निचोड़ूंगी, क्योंकि सब्जी मैंने देसी टमाटर डाले हैं और देसी टमाटर खट्टे होते हैं, तो सब्जी पहले से ही खट्टी है, इसलिए मैंने थोड़ा नींबू निचोड़ा है। अब हम इसमें डाल रहे हैं सेब। तो ये मैंने छोटे वाले सेब लिए हैं, आप मोटे वाले ले सकते हैं, आलू भुजिया ले सकते हैं, बीकाजी की जो भुजिया आती है वो ले सकते हैं, रतलामी सेब ले सकते हैं, किसी भी तरह के आप सेब ले सकते हैं। तो ये सेब मैंने डाल दिए हैं। अब कुछ ही सेकंड में इसे चलाऊंगी, उसके बाद गैस का फ्लेम बंद कर दूंगी और ये सब्ज़ी रेडी है, क्योंकि मसाला पहले ही पूरी तरह से पक चुका है। हमें ज़्यादा नहीं पकाना है, अब ज़्यादा पकाएंगे तो ये सेब घुल जाएंगे। तो गैस का फ्लेम मैंने बंद कर दिया है और सब्ज़ी एकदम बनकर तैयार है। और लास्ट में मैं डाल रही हूँ इसमें हल्का सा गरम मसाला, जो ऑप्शनल है, क्योंकि मैंने पहले इसमें खड़ा गरम मसाला डाला है तो ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर भी मैंने थोड़ा सा डाल दिया है, आपके लिए ऑप्शनल है। तो गैस का फ्लेम मैंने बंद कर दिया है। सब्ज़ी हमने बनाई ली है तो इसे टेस्ट भी कर लेते हैं। तो ये हमने ढाबे वाली थाली लगा ली है, जिसमें प्याज है, नींबू है, चटनी है, अचार है और सेब की सब्ज़ी है। और हमने बनाई है मेथी की रोटी। तो देखकर रुका नहीं जा रहा है, तो मैं अब तुरंत ही इसे टेस्ट करती हूँ और आपको बताती हूँ ये सब्ज़ी कैसी बनी है। वाह, बहुत ही टेस्टी है ये सब्ज़ी। आप इसे घर पर ज़रूर ट्राई करें। घर में आप सबके नमकीन पड़ी होती है तो जल्दी से बनाइए, खाइए और खिलाइए। आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए।